सूप्रभात, बच्चों, आज हम लोग पाठ दो भिक्षा पात्र के प्रश्णोत्तर करेंगे पहला मौखिक है कपसू पक्षी और प्रजा क्यों व्याकुल थे? पसू पक्षी और प्रजा भैंकर सूखा पढ़ने के कारण भूख प्यास से व्याकुल थे ख, नगरवासियों की व्याकुलता देखकर महात्मा बुध ने क्या किया? नगरवासियों की व्याकुलता देखकर महात्मा बुध ने उनकी सहायता करने की सोची नगर के हर आंगन में अनाज पहुचाने का भार किसने लिया? नगर के हर आंगन में अनाच महुचाने का भार अनाथ पिंडत की बेटी सुप्रिया ने लिया महत्मा बुध ने सुप्रिया को क्या आशिर्वाद दिया महत्मा बुध ने सुप्रिया को उसके कार्य पूर्ण होने का आशिर्वाद दिया आगे लिखित क, महत्मा बुध ने नगर के संपन लोगों से क्या प्रश्ण किया कि भूखी प्रजा को अन देने के लिए तुम में से कौन तयार है रतनाकर सेठ का माथा लजजा से क्यूं जुग गया क्युंकि वो बहुत धनी था लेकिन उसके रीदे में उदारता ना थी जिसके कारण भगवान बुध के प्रश्ण करने पर उसका माथा लजजा से जुग गया सुप्रिया कौन थी उसने बुध से क्या कहा सुप्रिया भगवान तथागत के प्रियशिस अनाथ पिंडद की बेटी थी उसने भगवान से नगर के हर आंगन में अनाज पहुँचाने की बात कही आगे सुप्रिया की बात सुनकर धनी सेठों ने क्या किया सुप्रिया की बात सुनकर धनी सेठों का मन परिवर्तन हो गया और उन्होंने दिल खोल कर दान करना शुरू कर दिया प्रश्ण दो सही उत्तर पर राइट का निशान लगाओ सेठ धर्म पाल को अकाल के अलावा दूसरी चिंता क्या थी चौथा ओप्षन राज्य का कर चुकाने की ख पाठ में तथागत शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है महात्मा बुद्ध के लिए अनाथ पिंडद कौन था सुप्रिया का पिता भाशा से नीचे दिये गए शब्दों के लिंग बदल कर लिखो जैसे उदाहरन दिया गया है युवक, युवति, भाग्यवति, भाग्यवान अर्थाद यदि पुलिंग में दिया हुआ है तो स्त्रेलिंग में उसका अर्थ लिखना होगा और स्त्रेलिंग दिया गया है तो पुलिंग शब्द लिखना होगा सेवक सेविका शिश्य शिश्या आकार की मात्रा महारानी महाराज पुरुष स्त्री दूसरा दिये गए शब्दों के सामने सही समान आर्थक शब्द चाट कर लिखो भगवान इश्वर, हाथ कर, मुख मुह, शिश्य चेला, वर्षा बारिश, अन अनाज, आँख नेत्र, द्वार दर्वाजा, धर्ती वसुधा दिये गए विशेश्यों के नीचे उचित विशेशन पाट से ढूण कर लिखो विशेशन और विशेश्य यहाँ पर विनम्र, स्वर, मधुर, मुस्कान, कठोर, आवाज, धनी, सेथ आगे नमबर फाइव विज्ञान, वी जोडशेस, विशेस, वी जोडजय, विजय, निर जोडजन, निरजन, ज़ के उपर रेफ की मात्रा लगी हुई है उसी तरह से निरबल, निरबल में बह के उपर रेफ चली जाएगी निरधन, धो के उपर रेफ की मात्रा लगा देने से शब्द बन गया निरधन प्रतेक पंक्ती में बाई और दिये गए शब्द के बहुवचन रूप पर राइट का निशान लगाओ स्त्री, इसमें दूसरा ओप्शन, स्त्रियां आवाज, ये चौथा ओप्शन, आवाजें जिसमें बिंदु दी गई है पौधा, तीसरा शब्द, पौधे दरार, पहला शब्द दरारें